दोस्तों क्या आप जानते हैं सेव को स्वस्त के लिए बहुत फाइदेमंद माना जाता है हर रोज एक सेव खाने से कैंसर, हाइपरटेंशन, डाइवेटीज और दिल से जुड़ी बिमारियां के होने का खत्रा कम हो सकता है सेव में पेक्टिन जैसे फाइदेमंद फाइबर्स पाये जाते हैं सेव एक ऐसा फल है जिसे खाने की डॉक्टर अक्सर सलह देते हैं सेव को स्वस्त के लिए बहुत फाइदेमंद माना जाता है सेव में पेक्टिन जैसे फाइदेमंद फाइबर्स पाये जाते हैं हर रोज एक सेव खाने से कैंसर, हाइपरटेंशन, टाइविटीज और दिल से जुड़ी बिमारिय के होने का खत्रा कम हो सकता है सेव में पोशक तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं सेव में पोटेसियम, होस्पोरस, मैगनेसियम और आइरन परचून मात्रा में होते हैं आइरन से सरीर में हिमोगलोविन की कमी नहीं होती इतना ही नहीं आईरवेद के अनुसार सेव तोचा रोग जलन दिल का दोरा बुखार कब्ज की परिसानिया मेला पहुचाता है सेव में एंटी अक्सिडेंट फाइबर, बिटामिन सी और बिटामिन बी पाया जाता है जो आखों के लिए बहुत फाइदेमंद माना जाता है डॉक्टर से लेकर न्यूट्रिस निश्ट तक सेव को खाने की राय देते हैं सेव में पाये जाने वाले तत्व कई मिमारियों से बचाने में मदद कर सकते हैं सेव के सेवन से वजन को असानी से कम किया जा सकता है तो चलिए आज हम आपको सेव खाने से होने वाले फाइदे के बारे में बताते हैं सेव खाने के फाइदे नमबर एक वजन घटाने सेव के सेवन से वजन को कम किया जा सकता है सेव फॉली फेनोस डाइटरी फाइबर केरोटीन नॉइड जो एक तरह का एंटी अक्सिडेंट है और कई पोशक तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं सेव एंटी ओबेसिटी गुनो की तरह काम करता है जिससे मुटापे को कंट्रोल किया जा सकता है नमबर दो डाइबिटीज सेव को डाइबिटीज में फाइदेमंद माना जाता है सेव में मवजूद फाइबर खराब कोलेस्टरोल को कम करता है और अच्छे कोलेस्टरोल को बढ़ा कर डाइबिटीज को कम करने में मदद कर सकता है 3. Immunity सेव का रुजाना सेवन करने से इम्यूनिटी को मजबूत बनाया जा सकता है सेव में एंटी अक्सिडेंट और फाइटो के मिकल मौजूद होते हैं जो इम्यूनिटी को मजबूत बनाने में मदद कर सकते हैं 4. Liver Liver को स्वस्थ बनाने रखने में मददगार है सेव का सेवन सेव के एंटी अक्सिडेंट गुन सरीर में डिटॉक्सिफाई एंजाइम का परवा बढ़ाते हैं और लिवर को साफ रखने में मदद करते हैं नमबर पांच हडियों सेव में केल्सियम फॉस्पोरस और पोसक तत्व भरपूर मातरा में पाये जाते हैं पोसक तत्वों की पूर्ती से और पोरोसिस को ठीक किया जा सकता है सेव के सेवन से हडियों को कमजोर होने से बचाया जा सकता है तो दोस्तों आप लोगों की जनकारी कैसी लगे हमें कॉमेंट कर जरूर बताएं और आप लोगों की इस तरीके की जनकारी की वीडियो आप लोगों की चाहिए तो प्लीज कॉमेंट में जरूर बताएं और हम नेक्स्ट वीडियो किस फल पे पूरूट्स पे लाएं वह भ के साथ